यूरी नबर टू एट लाश शाल विजन ते लग्टर नमबर इस थ्री वार्शन और क्रीक का डियने का मॉडल तो इन्होंने जो है वह डियने का ईक स्वाइब किया लाएन हो एक मोडल एक्स्पवलीन के अपनाया तो उन्होंने क्या कहा है कि लूश थường जो सपने को यूण में पॉदावगी पेछा घ्डशन ay我 दोसरा दामी चिंपनारा यूदो और तीसरा साइटोसेन निकलियोटाइट है और जो था गोवानीन निकलियोटाइट है एडानीन निकलियोटाइट को हम A से टेनोट करेंगे खायमीन निकलियोटाइट को T से साइटोसेन निकलियोटाइट को C से और गोवानीन निकलियोटाइट को D से रेप्रिजेंट करेंगे और यह सारे जो letters हैं यह capital letters ही utilize होंगे तो क्या है कि जो Watson and Creek model ने DNA का मालीगों बनाया और उसको publish करवाया उसमें उन्नोंने कहाए कि जो DNA का मालीगों है यह दो से trends पर मुश्तमिल होता है निकलिय ट्राइट के दो से trends होते हैं और यह जो दोन उसे trends है टी आने ये इने के साथ ने टनिर की तरह की क्रॉ aujourd होते हैं जैसे के सीड़ी और मुट बूटी फटी और दर्मियान जो हो चोटे-चोटे होते हैं त्युसू कैना यहां पर यह देखे ना है जो और शेयम ईयां डिकल में दिखाई हुई है लेटर शेप है तो इस है जो तो इस है निपलेंन के लिंक हो इस little होता है थाइमीन के सांग होतार और यह ऑनक्ला ऑनक्ला तरम्दईम सेटीमिन के रिवानिस धाटर स? और Gowanian के दरमयान में ट्रिपल पॉर्णिंग होती है तो इस तरह यह डबल और ट्रिपल पॉर्णिंग के साथ ग्रिक्स-क्रोस अरेंज्मेंट के साथ जुड़े हुए होते हैं ठीक है तो यह था DNA का अब नेक्स टॉपिक की तरफ चलती हूँ जो कि है ट्रांस्पिशन आफ क्रेक्टर्स के खसुसियाद कैसे जहें वह एक जनरेशन की तरफ मुंतिकिल होती है तो इसमें केमीड्स का बहुत ही अहम करदार होता है ठीक है तो इसमें कहता है कि जो एक और्गनीजम जब बनता है तो इसमें केमीड्स होते हैं यानिके स्पाम और एक्स asleep होती है तो चो नुबर ऑफ क्रोमो सॉम्जम की तदा होगी संगल स्गल होगी नाकी डबल स्गल होगी यह हैड़ी life में ढमीन 다음에 हो तो जब एक मेल ऊड़रों से जो है ने करता है वो और मिलता है तो क्या होगा कि एक डिपलाइट सेल यानि के टू एंड बनेगा वन एंड मेल पेरंट से आएगा और वन एंड फीमेल पेरंट से आएगा यानि एक फादर से और एक मदर से ठीक है जब दोनों एंड मिलेंगे वन एंड मदर का और वन एंड फादर का तो यह टू एंड बन हेञाँ और इस तरीके से जो पूर्ए का पूरा हैरीडियर्य मेटेरल है यारी के अदर यह डीयमें है यह है एक वीजिकल और फंक्शनल यूंट है तमाम की तमाम अस प्रस्फाइब का चीन पेर्ष का थीक है और यह जाइगॉड्ड में सारे का तो यह जो जाइगोट है जब इसमें बहुत जादा च्रेंजिस आती है तो यह पूरे का पूरा एक और्गनिजम बन जाता है और उस पूरे और्गनिजम में वह अपने वालदान जैसी है निके मदर और फादर तॉर्णों के जैसे ही खुसूसियां मौजूद होती है तो यह जो Зाइगोट है यह पहला सैल है जिसमें एक लाइफ ने — लाइफ ने ऐक और्गनिजम की लाइफ से स्टार्ट से उर्योड नेखक्स टॉपिक है हमारा इनहरीटेबल और नोन इनहरीटबल क्रैक्टर्स यहांने के वह वाले क्रेक्टर्स जो हमें वालदेन से मिलते हैं हमें वरासत से और वह वाले क्रेक्टर्स जो के हमें वरासत से नहीं मिलते हैं यह हमें खुद अपनाने पड़ते हैं तो यह दो तरह के हमें क्रेक्टर्स पायजाते हैं जैसा कि Hieryn के सिकन के है है कि हमारी हैड़् है가 है हमारी इिए गूल हैं इस आरे के सारे वह आजना क्रेक्टर्थ जो के Parents Generation से और सप्रिंग्ज जनरीशन में ट्रांसमिट होते हैं तो वह वाले लिए इनहरीटेबल करेक्टर कहलते हैं वरास्ति खुसूर्सिया तो कहलती है ठीक है और इन करेक्टर जो जो है वह जीन्स कंट्रोल कर रही होती है और जीन्स जो हैं ये क्रोमसोम्स के अपर मजूद होती है इसके इलावा और भूस सारे करेक्टर्स ऐसे हैं कि जो पेरेंट्स से और सप्रिंग्स मेड नहीं ट्रांसफर होते हैं क्योंकि उन्हें जीन्स कंट्रॉल नहीं कर रही होती तो जिन्क्रैक्टर्स को जीन नहीं कंट्रोल कर्ती वो Non-Inheritable क्रैक्टर्स होते हैं जैसा कि Body Organ यानि कि एक्सी भी परसन का किसी एक्सिदंट में कोई भी Body Part Miss हो जाता है Lost हो जाता है या किसी बिमारी के वज़ासे Body Part Lost हो जाता है तो यह example जब nó legitimate है ये इनहेरेटबल नहीं है, क्योंकि ये पेरंट्स से चिल्डरन में या अपसबरिर्ण में ट्रांसफर्ट नहीं हुआ इसलिए यह non-inheritable character है तो next मैं चलोगी inheritable characters की examples की दरफ यानि कि वह वाली मिसाले वह examples जो के हमें वरासत में मिलती है ठीक है तो जैसा कि मैंने eye color के बारे मताया था कि हमारी जो आँखों का रंग है यह भी हमारे parents से ही मिलता जूलता होता है हमारे बालों का color है हमारी height है तो यह सारे वो characters है उन characters की examples है जो inheritable होते है चुकि इन्हे genes control कर रही होती है इसलिए यह क्या है यह inheritable है तो इसमें देखें सबसे पहले eye color है इसमें जो आँखों का रंग है किसी भी organism का यह इन को control कर रहा है जीन जीन का pair control करता है यह inheritable character है ठीक है अब इसमें यह कहता है कि जो gene है यह control करता है pigment होता है ठीक है pigment भी जो है वो color होता है तो कुछ लोगों की आँखों का color black है कुछ का brown है कुछ का light brown है कुछ का gray color होता है blue है, green है तो यह different colors होते है आइस के तो इसमें pigment का बड़ा एहम बड़ा important role होता है ठीक है यह हमारी आँखों में iris है iris के अंदर pigment मुझूद है तो यह जो pigment है यह different colors में होगा अगर brown होगा तो brown color होगा हमारी आँखों का ठीक है तो अगर ज्यादा pigment produce होगा तो black color हो जाएगा अगर बहुत ही कम होगा तो light brown होगा इसी तरह blue green है या hazel eye color है तो यह सारे के सारे जो colors है यह brown pigment की different amounts की वज़ा से तूसरी example जो है वो attached or dh attached earlobs है के हमारी जो कान की low है वो जुड़ी हुई है या नहीं जुड़ी हुई है तो इसको भी jeans ही control कर रही है तो यह भी एक inheritable character है कुछ लोगों की जो earlobs है वो उनकी face के side से साथ attached होती है जुड़ी हुई होती है लेकिन कुछ लोगों के जो कान की low है वो free होती है बिल्कुल भी attached नहीं होती है यह देखे यहा तो यह जो character है इस character को भी jeans ही control कर रही है ठीक है तो जब यह jeans काम कर रही होती है ठीक है मतलब कि कुछ में अगर यह jeans काम नहीं कर रही होती है absent jeans होती है तो उनकी जो कान की low है वो free होती है ठीक है और कुछ लोगों की जो jeans है जब वो काम कर रही होती है तो उन की जो कानगी लोग है वो अटैश घोती है। उनकी migration साथ यह दौनों के दौनों जो क्रैक्टर्स थे वो इनहेरेटेsen है। सिमल्लिक जो हटालना सैंतमबाई है क्य गया है ये फीमेल से ठीक है तो ये भी एक इनहेड़िटेबल करेक्टर ही है थांक्यू